YouTube ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
ऑल इंडिया काउंसिल फॉर टेक्नोलॉजी टेक्निकल एजुकेशन के वाइस चेयरमैन एम पी पुनिया ने यूनिवर्सिटी ग्राफिकऐरा में हो रहे शोध को लेकर कहा कि जिस तरह से देश की 48 यूनिवर्सिटीज़ में से एक ग्राफिक एरिया, ग्राफिकऐरा को चुना गया है, ये अपने आप में एक बड़ी उपलब्धि है। आपको बता दें कि देश की 500 बड़ी समस्याओं को लेकर शोध चल रहा था। ये शोध तकरीबन 36 घंटे तक चला और 26 टीमों ने इस पर, इस पर शोध किया। बड़ी बात यह है कि शोध में जिन टीमों ने कामयाबी हासिल की है उनको इनामी राशि से भी सम्मानित करने का ऐलान किया गया। मीडिया से बातचीत करते हुए AICTE के वाइस चेयरमैन एम पी पुनिया ने कहा कि जो नियम अब AICTE ने बनाए हैं उससे छात्रों को परेशानियों का जो सामना करना पड़ता था, अब उन समस्याओं को दूर करने का काम किया गया है। इसके अलावा छात्रों की आसानी से प्लेसमेंट हो, इसके लिए भी अब तरकीब निकाली गई है और इसके साथ ही जो पैटर्न AICTE का पहले था उसको भी पूरी तरह से बदलने की बात उन्होंने कही। जो छात्र थ्योरी से आगे बढ़ते थे अब उनको प्रैक्टिकल कर आगे बढ़ने का मौका मिलेगा। कुल मिलाकर छात्रों के उज्जवल भविष्य को लेकर AICTE, AICTE के वाइस चेयरमैन ने बहुत सी जानकारियां दी और इस शोध के दौरान उन्होंने लोगों को संबोधित किया।
स्मार्ट इंडिया हैकाथन का सबसे बड़ा उद्देश्य हमारा ये है कि बच्चों की सोच बदले, बच्चे जो पढ़ रहे हैं उसको वास्तव में जो काम में आने वाला प्रोडक्ट है उस ज्ञान को काम में ले, और यही सोच के हमने ये शुरुआत की है। ये तीसरा साल है। पहले साल में करीब चालीस हजार बच्चे आगे बढ़ के आए थे। हम शायद पूरे कंट्री में इसको पॉपुलराइज नहीं कर पाए, लेकिन पिछले साल जब प्रयास किया तो करीब अस्सी हजार बच्चे उसके अंदर हो गए। इस बार हमने इसको एक बड़ी मुहिम बनाया और अकेले AICTE ने नहीं, अकेले MHRD ने नहीं, हमारे साथ परसिस्टेंट कंपनी और प्राइवेट जो कंपनियां जो अच्छा काम कर रही है वो भी हमारे साथ जुड़े और इसको हम करीब दो लाख बीस हजार बच्चों तक इस मुहिम को लेके गए। दो लाख बीस हजार में से तेरह हजार बच्चों को हमने आइडेंटिफाई किया जिनकी प्रॉब्लम का समाधान हमें काफी अच्छा लगा।